पिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया, मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर, अब उनके माबाब बहुत परेशान है कि ये चश्मा कैसे उतरे, मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों, तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो, सवेरे सोकर उठो और मुँका थूक आँख में लगाओ, काजल की तरह से, तो बच्चों ने चालू कर दिया, बच्चे बहुत भोले होते हैं, सीधे होते हैं, कोई भी बात अगर समझ में आए तो करते हैं, अब आपको हिरानी होगी कि चश्मे उतर गए, सिर्फ ये लार लगाने आप भी करके देख लीजे, जिनको भी चश्मे, बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे, आपको थोड़ा देर में उतरेंगे, लेकिन उतर जाएंगे, उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा, कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएंगे, आँखों की रोशनी बढ़ानी है, तो मूँ की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से. और एक बताता हूँ, एक बीमारी आती है जिसको हम कहते हैं कंजक्टिवाइटिस, आँखों की बीमारी है, अक्सर उसमें आँखें लाल हो जाती हैं, आँखों में बहुत जलन होती है, जैसे खून उतराया हो आँखों में, वो कंडिशन हो जाती है, कोई भी आयुरवेट की दवा आप खाएंगे, तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है, लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आये तो आप ये करना, सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना, 24 घंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी का आँगे, 24 घंटे में ठीक होती है, अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है, जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है, आठ साल का है, उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ, उसकी आँखें टेड़ी हैं, वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको, अब उसके माता पिता गरीब हैं और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते, उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ, लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है, और उसका टेड़ापन, जिसको हम लोग हिंदी में कहते हैं बहेंगापन, उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है, और आखों की पुतलियां बिलकुल बीच में सेट हो रहे हैं, तम मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वज्यानिक को पूछा, दिल्ली में, कि ये लार में क्या है, एक्च्वली इसका एक्टिव इंग्रेडियन्ट क्या है, तो उन्होंने का भाईया, जितने एक्टिव इंग्रेडियन्ट मिट्टी में हैं, वो सब लार में हैं, तो मैंने आपको बड़ा हैं, मिट्टी में 18 एक्टिव इंग्रेडियन्ट्स हैं, लार में वो सब के सब हैं, इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीम्ती है बेश कीम्ती है इसको कभी नश्ट नहीं करना ईसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बाते बता दू क्या-क्या रोग और ठीक कर सकते आपके शरीर में कोई दाग हो गया शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद दाग दिख रहा है या काला दाग हो गया या फलाना हो गया या ढिमाका हो गया एक्जीमा हो गया मान लो खराब बीमारी की बात करूँ एक्जीमा हो गया एक्जीमा पे रोज सुबह की लार लगाई है मालिश करते रही है 6-8 महीने के बाद देखिएगा साफ और एक्जीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोराइसिस वो भी ठीक होती है इसी लारस बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज बागवट्ट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की जरूरत ही नहीं है तो आप skin disease में इसका experiment करिए आँखों की बीमारियों में इसका experiment करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर experiment करिए फोड़े फिंसियों पर इसका experiment करिए मैंने ये चारों experiment किए बहुत अच्छे result है आप भी करिए result आपको भी मिलेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराई